हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की Worksheet No 10, जो कि 19 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का हमारा विषय है विज्ञान और आज हम पढ़ने वाले हैं सूक्ष्म जीवों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, अब तक आप जान चुके हैं कि सूक्ष्म जीव बहुत छोटे होते हैं, जिन्हें हम अपनी आँखों से बिना सूक्ष्मदर्शी के नहीं देख सकते हैं, क्योंकि जितने भी सूक्ष्म जीव, नाम से ही पता चलता है सूक्ष्म मतलब छोटे, ये बहुत छोटे होते हैं और इनको देखने के लिए हमें एक यंत्र की ज़रूरत पड़ती है जो कि है सूक्ष्मदर्शी। ये सूक्ष्म जीव एक संक्रमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति जो कि स्वस्थ होता है के पास हवा, पानी, सांस या संपर्क द्वारा फैल जाते हैं। होता क्या है, एक इंसान जो बीमार है और क्योंकि वो बीमार है इसका मतलब उसके शरीर में सूक्ष्म जीव हैं। ये सूक्ष्म जीव इस बीमार व्यक्ति से एक स्वस्थ व्यक्ति में चले जाते हैं कुछ चीज़ों के द्वारा और उसके बाद वो व्यक्ति भी बीमार हो जाता है। अब जाते कैसे हैं, जैसे मान लो हवा में कोई बीमार इंसान है, हवा में सांस ले रहा है, वहीं पे एक स्वस्थ इंसान भी है तो वो हवा उसके स्वस्थ इंसान के अंदर भी जाएगी और जो सूक्ष्म जीव उस हवा में मिले होंगे वो भी उस इंसान के शरीर के अंदर चले जाएंगे। सेम ऐसे ही अगर ऐसा पानी पिया जाता है सांस के द्वारा या एक ऐसा इंसान जो बीमार है उसको हम छूते हैं, उसके संपर्क में आते हैं, तो उसके शरीर से वो सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में भी आ जाएंगे और इस तरीके से हम बीमार पड़ सकते हैं। आज हम मानव और पशुओं में सूक्ष्म जीव के कारण होने वाली बीमारियों के बारे में जानेंगे। तो आज हम ये पढ़ेंगे इस worksheet में कि इंसानों में और जानवरों में कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं जो इन सूक्ष्म जीवों के द्वारा फैलाई जाती हैं। मानव में सूक्ष्म जीव द्वारा होने वाली बीमारी, तो यहाँ पे पहला है प्रोटोजोआ जो कि एक सूक्ष्म जीव है, और प्रोटोजोआ से कौन सी बीमारी होती है, तो वो होती है मलेरिया। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है, पर देखो होता क्या है, जैसे मान लो ये एक इंसान है जिसको मलेरिया है। अब ये मच्छर इस इंसान को काटेगा, इस इंसान के शरीर में जो खून है वो इस मच्छर के अंदर आएगा। अब ये खून जो इस मच्छर के अंदर है, जब ये मच्छर एक स्वस्थ इंसान के ऊपर बैठेगा और उसे काटेगा तो इस खून का कुछ अंश तो इसके शरीर में भी चला जाएगा।
और इसी खून के अंदर मिले हुए होते हैं प्रोटोजोआ, ठीक है, क्योंकि ये इंसान बीमार था मलेरिया से तो इसके अंदर प्रोटोजोआ थे, वो प्रोटोजोआ मच्छर में ट्रांसफ़र हुए और इस मच्छर के द्वारा इस स्वस्थ शरीर के अंदर प्रोटोजोआ प्रवेश कर गए और इस तरीके से ये इंसान भी मलेरिया से ग्रसित हो जाएगा, यानी इस इंसान को भी मलेरिया हो जाएगा। तो मच्छर क्या करते हैं, एक इंसान से प्रोटोजोआ लेकर दूसरे इंसान में फैलाने का काम करते हैं और इस तरीके से मलेरिया की बीमारी एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल सकती है। दूसरा है जीवाणु, जिसको हम कहते हैं बैक्टीरिया। इसके द्वारा क्षय रोग होता है, हैजा होता है और आंत्रज्वर होता है, ठीक है। तो ये तीन बीमारियों के नाम आप याद रखेंगे जो कि जीवाणुओं के द्वारा फैलाए जाते हैं। इसके बाद है वायरस। तो वायरस के द्वारा कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं? पोलियो, खसरा, हेपेटाइटिस ए और चेचक। तो ये सारी बीमारियां फैलती हैं वायरस के द्वारा, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि ये बीमारियां इन सूक्ष्म जीवों के द्वारा तो फैलती हैं, पर क्या इन बीमारियों से बचने के कुछ उपाय हम अपना सकते हैं? तो बिल्कुल कुछ तरीके हैं जिनसे हम इन बीमारियों से बच सकते हैं। कौन-कौन से तरीके? पहला है अपने आसपास सफाई रखना चाहिए हमें और खुले में शौच कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बीमारी का बहुत बड़ा कारण बनता है। अगला है खाना खाने से पहले और बाद में हाथ को अच्छे से ज़रूर धोना चाहिए, जिससे कोई भी गंदगी या अगर हमारे हाथों में कोई जीवाणु या विषाणु हैं तो हमारे शरीर के अंदर वो प्रवेश ना करें। इसके बाद है पानी को अपने आसपास इकट्ठा ना होने दें, क्योंकि अगर हमारे घर के आसपास या घर में कहीं पे पानी इकट्ठा है कई दिनों तक तो उसमें मच्छर पैदा हो जाएंगे और कभी-कभी कुछ कीड़े भी यहाँ पैदा हो जाते हैं और इन मच्छरों से और कीड़ों से बीमारियाँ फैलती हैं। फिर है बच्चों को समय पर टीका लगवाएं। तो आपने देखा ही होगा जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें समय-समय पर कोई ना कोई टीका लगवाया जाता है। तो ये लगवाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये बच्चों को बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। अगला है खांसते समय मुंह पर रुमाल रखें। आपको जब भी खांसी आती है तो आप ज़रूर अपने मुंह को रुमाल से ढक लें। इससे क्या होगा कि हम स्वस्थ रहेंगे और साथ ही साथ अगर बाई चांस हम बीमार हैं तो हम अपनी बीमारी दूसरे लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम खुद को भी बचाएंगे और दूसरे लोगों को भी बचाएंगे। तो ये उपाय हैं जो हम अपना सकते हैं बीमारियों से बचने के लिए।
अब इसके बाद देखो एक बीमारी के बारे में बता रखा है जो कि है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स एक खतरनाक मानव और मवेशी रोग है, यानी ये इंसानों में भी होता है और मवेशियों यानी पशुओं में भी होता है, जो बैसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के कारण होता है। तो ये एंथ्रेक्स जो बीमारी है ये एक जीवाणु से फैलता है और ये जीवाणु है बैसिलस एंथ्रेसिस, और इसकी खोज सबसे पहले की थी रॉबर्ट कोच ने, ठीक है। अब इसके बाद देखिए हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं और इनके उत्तर हमें लिखने हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो ये टेबल है, हमें इसका मिलान करना है, तो चलिए करते हैं। पहला है जीवाणु। जीवाणु से कौन सी बीमारी होती है? याद करिए, जीवाणु से होता है हैजा, ठीक है। उसके बाद है लैक्टोबैसिलस। तो लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है जो कि दही जमाने का काम करता है। उसके बाद है प्रोटोजोआ, और प्रोटोजोआ से कौन सी बीमारी फैलती है? अभी हमने ऊपर देखी थी कि प्रोटोजोआ एक इंसान से दूसरे इंसान में चला जाता है मच्छरों के द्वारा, तो ये फैलता है इससे मलेरिया। और उसके बाद है वायरस, तो वायरस से बीमारी फैलती है चेचक, ठीक है। तो पहला प्रश्न तो हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न, मलेरिया से बचने के कोई दो तरीके बताइए। तो अगर हमें मलेरिया से बचना है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहली चीज़, अपने आसपास हम सफाई रखेंगे, और दूसरी चीज़ जो हम करेंगे वो है पानी को अपने आसपास इकट्ठा ना होने देना। हमारे घर में कुछ ऐसे बर्तन पड़े हैं अगर जिनमें पानी इकट्ठा हो सकता है तो उन्हें हम साफ़ कर देंगे। अपने घर के आसपास भी पानी इकट्ठा नहीं होने देंगे और साफ़ सफाई रखेंगे, तो इनसे मच्छर पैदा नहीं होंगे, और मच्छर नहीं पैदा होंगे तो हम मलेरिया से बच जाएंगे, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, मानव में बैक्टीरिया और वायरस से फैलने वाली तीन बीमारियों का नाम बताइए। अब देखिए, बैक्टीरिया का मतलब है जीवाणु और वायरस तो है ही, तो इन तीनों रोगों का नाम आप लिख देंगे कि ये तीन रोग जीवाणु के द्वारा फैलते हैं। कौन-कौन से? क्षय रोग, हैजा और आंत्रज्वर। और फिर आप लिखेंगे वायरस से फैलने वाली इन चारों में से कोई भी तीन नाम आप लिख देंगे, क्योंकि इन्होंने तीन नाम पूछे हुए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पूरी दुनिया एक महामारी से पीड़ित है, उस महामारी और सूक्ष्म जीव का नाम बताइए। तो फिलहाल हम कौन सी बीमारी से सफ़र कर रहे हैं? तो ये महामारी है कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन बीमारी का नाम है और कौन से वायरस से फैल रही है? तो ये फैल रही है कोरोना वायरस से।
ठीक है, बीमारी का नाम हो गया कोविड नाइन्टीन और जिस सूक्ष्म जीव से फैल रही है उसका नाम है कोरोना वायरस। और ध्यान रखना ये वायरस है, ठीक है। इसके आगे भी अभी ये प्रश्न खत्म नहीं हुआ है, आगे पूछा है जिसके द्वारा यह फैला इसे रोकने के कुछ तरीकों का उल्लेख कीजिए। तो कोरोना वायरस से बचने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं? पहला, हमें मास्क पहनना चाहिए। मास्क पहनना, मास्क पहन से हम इससे बच सकते हैं। दूसरा क्या है कि सोशल डिस्टेंसिंग, यानी इसको हम हिंदी में बोलेंगे सामाजिक दूरी, सामाजिक दूरी रखना। तीसरा, हाथों को, हाथों को समय समय पर, समय समय पर धोना। हाथों को टाइम टू टाइम आपको धोना चाहिए। इन सबसे ये बीमारी नहीं फैलेंगी, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। एक ऐसे रोग का नाम बताइए जो मानव और मवेशी रोग दोनों हैं, यानी एक ऐसा रोग हमें यहाँ बताना है जो कि मानव में भी होता है और मवेशियों में भी होता है। तो हमने कौन सा पढ़ा था? तो ये बीमारी है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स इंसानों में भी होता है और ये जानवरों में भी होता है, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की Science की worksheet. I hope ये worksheet आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.